नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं ADTechify। दोस्तों, अगर आपके computer की चालू होने के टाइम पे startup स्क्रीन पे ऐसा कोई भी disk scanning utility या फिर एरर चेकिंग यूटिलिटी रन होता नज़र आ रहा है तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, ये प्रॉब्लम तब आती है जब आपके computer की हार्ड ड्राइव में कोई भी प्रॉब्लम है या फिर आपने हार्ड ड्राइव की जो एरर चेकिंग Software है उसको कभी भी रन किया है या फिर ट्रबल शूट किया है, तो वो जो ट्रबल शूटर एप्लीकेशन है वो आपके computer की रजिस्ट्री में एक बूट एग्जीक्यूट registry की क्रिएट करता है, जिसके कारण हर वक्त जब आप computer को चालू करते हैं तो ये एरर चेकिंग यूटिलिटी जो है आपको देखने को मिलता है रन होता हुआ, और इससे जो है आपका बूटिंग टाइम एक से दो मिनट बढ़ जाता है, बूटिंग टाइम भी इंक्रीज़ हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ई ड्राइव पार्टीशन है हार्ड ड्राइव का, वो यहाँ पर स्कैन हो रहा है। तो ये स्कैन होने के बाद जो है बहुत देर से computer को बूट करता है। तो सिंपली इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें उस रजिस्ट्री की को थोड़ा मॉडिफाई करना है। तो चलिए देख लेते हैं। computer चालू होने के बाद आपको registry editor ओपन करना है। इसके लिए आपको विंडोज़ सर्च में जाना है और टाइप करना है registry editor, या फिर आप रेज एडिट भी टाइप कर सकते हैं, और ऑल्टरनेटिवली आप रन से भी ओपन कर सकते हैं। विंडोज़ रन का शॉर्टकट है Windows key plus R. Run open होने के बाद आपको रेज एडिट टाइप करके ओके करना है, एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन को येस करना है। इसके बाद registry editor ओपन होगा, वहाँ पर आपको एच की लोकल मशीन में जाना है, लेफ्ट साइड से आपको इसको एक्सपेंड करना है, फिर जाना है सिस्टम में। एक्सपेंड करने के बाद आपको तीन नंबर पे देख सकते हैं करंट कंट्रोल सेट है, इस फोल्डर को आपको एक्सपेंड करना है। फिर आपको जाना है कंट्रोल पे, उसके बाद आपको यहाँ पर सेशन मैनेजर देखने को मिलेगा। सेशन मैनेजर को सिलेक्ट करने के बाद राइट साइड पे आप आ जाइए। चौथे नंबर पे आपको एक रजिस्ट्री की देखने को मिलेगा जिसका नाम है बूट एग्जीक्यूट। उसके बाद उस की को सिलेक्ट करके डबल क्लिक करके ओपन करना है। फिर वहाँ पर जो वैल्यू डेटा है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा auto check, auto C H के। वो जो एस्टेरिस्क साइन है उसके लेफ्ट साइड पे कर्सर को ले जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑब्लिक टाइप करना है, फिर स्मॉल लेटर में के, फिर कोलोन दे के स्मॉल लेटर में सी टाइप करना है आपको। फिर आप यहाँ पर सिंपली ओके कर दीजिए और registry editor को क्लोज करके आप अपने computer को रीस्टार्ट कीजिए।
रीस्टार्ट करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं जो एरर चेकिंग यूटिलिटी है वो यहाँ पर रन नहीं हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम जो है आपका सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको कोई भी हेल्प मिला तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई भी कन्फ्यूजन है आपके मन में तो कमेंट करना मत भूलना, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा। और इसी तरह की यूनिक टेक रिलेटेड कंटेंट पाने के लिए ADTechify चैनल को Subscribe कीजिए। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।